Best penny stock below one rupee अगर आप ढूंढ रहे हो और जो Debt Free Penny Share है और जो आपको मल्टी बैगर पेनी स्टॉक बना के दे सकता है और साथ में मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है, तो डेफिनेटली आपके लिए ये वीडियो है। वीडियो में लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ। चाहो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में बेल को दबाना ना भूलना। साथ ही में इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सब जगह हमें आप फॉलो कर सकते हो, चेकआउट कर सकते हो, सभी के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों सिर्फ तीस पैसे का स्टॉक है। जी हाँ, आपको याद होना चाहिए ये स्टॉक फोर्टी थ्री रुपीज़ से ऑलमोस्ट उन्नीस पैसे तक गया है, राइट। और आपको याद होना चाहिए ये स्टॉक मैंने आपको दो महीने पहले उन्नीस बीस पैसे के आसपास के आसपास सजेस्ट किया था और करंटली तीस पैसे में स्टॉक ने एक सपोर्ट, मतलब सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और तीस पैसे के आसपास ये स्टॉक काफ़ी पसंद आ रहा है मुझे प्राइस एक्शन के बेसिस में, राइट। प्राइस एक्शन के बेसिस में मुझे काफ़ी पसंद स्टॉक आ रहा है। और एक छोटा सा आपको बोल देना चाहता हूँ भैया, पेनी स्टॉक है, बिलो वन रुपी भी है, तो डेफिनेटली ये हाईली स्पेकुलेटिव होते हैं, तो छोटा सा अमाउंट लगा के आप भूल सकते हो। ये मत सोचना कि मैं बड़ा कैपिटल लगा के इसमें करोड़पति बन जाऊंगा, नहीं, आप छोटा सा अमाउंट लगाओ और भूल जाओ, ठीक है। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए लेके चलता हूँ हमारे best penny stock below one rupee, जिसका नाम है, तो दोस्तों जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है Ramchandra leasing and finance limited. जी हाँ दोस्तों, आपको नाम तो याद आ गया होगा, एक महीने पहले आपको दिया था। ये इसका शॉर्ट फॉर्म है R F L share price, ठीक है। ये कंपनी bse में लिस्टेड कंपनी है और ध्यान से अगर आप देखते हो दोस्तों तो कंपनी का मार्केट कैप 1.53 करोड़ के आसपास का है। करंट प्राइस चल रहा है तीस पैसे के आसपास। जी हाँ, तीस पैसे के आसपास का भी इसका करंट प्राइस चल रहा है। और ये स्टॉक ने उन्नीस पैसे से ऑलमोस्ट पचास पैसे का हाई लगाया था, ठीक है। और पचास पैसे से अब ये स्टॉक तीस पैसे तक आया, मतलब बहुत बढ़िया दोस्तों। कोई भी स्टॉक जब ऊपर जाता है तो उसको हमेशा रिट्रेसमेंट करना होता है। ये स्टॉक ऊपर गया, अभी नीचे भी गिरा है और रिट्रेसमेंट करने के बाद स्टॉक दोबारा ऊपर जा रहा है, तो स्टॉक काफ़ी पसंद आ रहा है चार्ट के हिसाब से, ठीक है। अब इसके प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन चार्ट के हिसाब से स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है, तो छोटा सा अमाउंट आप लगा के भूल सकते हो। अगर book value की बात करता हूँ तो बुक से काफ़ी सस्ते में ये स्टॉक अभी आपको मिल रहा है R L F L share, right. तो डेफिनेटली आप चेकआउट कर सकते हो। कुछ भी आपका सुझाव होगा नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको ये स्टॉक कैसा लग रहा है। अगर बेकार लग रहा है वो भी बताओ, ठीक है, अच्छा लग रहा है वो भी बताओ, सब कुछ बताओ, ठीक है। और देख सकते हो दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास है, बहुत बढ़िया। और एक रुपये का प्लेज नहीं है, होल्डिंग थोड़ी सी लो है I know, लेकिन एक रुपये का प्लेज नहीं है, सबसे बड़ी बात ये है, राइट। और कैश इक्विवेलेंट है, छोटा सा है, एक लाख के आसपास, I know छोटा सा अमाउंट है, ठीक है।
कोई टेंशन नहीं है। फिर भी स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है। अब आगे लेके चलता हूँ और स्टॉक में क्या बढ़िया है देख लेते हैं। इस Penny Stock में और क्या अच्छा है और कंपनी करती क्या है। आ, आप देख सकते हो जो बजाज फाइनेंस के ग्रुप का कंपनी है, मतलब जो बजाज फाइनेंस काम करती है वही ये काम करती है। बट काम क्या है दोस्तों, दिक्कत ये है कि कंपनी छोटी है, ठीक है। 1.5 करोड़ का आसपास का मार्केट कैप है इसका, राइट। नॉन फाइनेंसिंग कंपनी है ये। और लेके चलता हूँ आपको आगे। तो दोस्तों rlfl share में आप देख सकते हो कंपनी में एक अच्छी बात दोस्तों ये है, अगर आप कोई debt free penny share ढूंढ रहे हो जो penny stock below one rupee trade कर रहा हो तो डेफिनेटली आप ये स्टॉक वो हो सकता है और आप इसको चेकआउट कर सकते हो। ये कंपनी भी एक डेट फ्री कंपनी है, इसमें कर्जा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी मतलब बिल्कुल भी नहीं है, जीरो है। और स्टॉक जैसे मैंने आपको बताया अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली आप इसको रडार में रख सकते हो। और दोस्तों देख सकते हो इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स काफ़ी शानदार नहीं है, ठीक है, लाजवाब नहीं है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो उसके जो ईयरली रिजल्ट है, ठीक है, ईयरली बेसिस में कंपनी इज़ अ प्रॉफिटेबल साफ लिखा हुआ, लेकिन प्रॉफिट हो जाने के बावजूद भी कंपनी dividend आउट नहीं कर रही है। कंपनी के प्रॉफिट है छः लाख दस लाख के आसपास का प्रॉफिट है ईयरली बेसिस में, लेकिन दोस्तों दिक्कत क्या है, छः लाख रुपए कोई कोई बड़ा अमाउंट नहीं होता, मुझे भी पता है, लेकिन जो इसके प्रॉफिट आ रहे हैं, राइट, जो भी इसका प्रॉफिट है dividend नहीं दे रही है तो बहुत बढ़िया। क्यों दोस्तों? क्योंकि वो पैसा कंपनी अपने ग्रोथ में लगाएगी, तो अगर वो पैसा अपने ग्रोथ में इन्वेस्ट करेगी तो डेफिनेटली जो उसका प्राइस है वो अभी चल रहा है तीस पैसे, यहाँ से ये डेफिनेटली अगर एक रुपये हो जाता है तो ये जो प्रॉफिट होगा ये शेयर होल्डर को ही होने वाला है, समझ पा रहे हो ना। तो तभी वो पैसा dividend के रूप में आपको नहीं दे रही है, वो ग्रोथ में इन्वेस्ट कर रही है, बहुत बढ़िया। और जैसे मैंने आपको बताया कंपनी की लो प्लेज होल्डिंग है, तो आप देख सकते हो। और कंपनी ने आपको पता है लास्ट तीन सालों में कुछ रिटर्न नहीं दिए, तो आपको वो ये बता रहा है। अब लेके चलता हूँ कि स्टॉक मुझे चार्ट के हिसाब से क्यों पसंद आ रहा है। डेफिनेटली आपको इसको अपने वॉच लिस्ट में रखना चाहिए। और क्या स्टॉक के टारगेट रहेंगे फ्यूचर में, इसके ऊपर भी हम थोड़ा चर्चा कर लेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो rlfl share का मैंने चार्ट खोला हुआ है, ठीक है, ये अभी नॉर्मल चार्ट है, इसमें मैंने इसलिए खोला हुआ है दोस्तों। आप देख सकते हो स्टॉक आपका फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास से लगातार स्टॉक नीचे गिरा है, राइट। और देख सकते हो दोस्तों 2017 के आसपास, 2017 के आसपास कंपनी एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ सेकंड तो स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा मार्च 2017 से लेके जनवरी 2021 में ये कंपनी एक 19 पैसे से लेके और 50 पैसे की रेंज में ट्रेड कर रही है, मतलब लगातार तीन साल से तीन सालों से स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली इस रेंज में आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। जब भी 50 पैसे के ऊपर का रेंज ब्रेकआउट होगा ये स्टॉक पागल हो जाएगा, पागल मिंटू से कि आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। और उस समय शायद आपको ये स्टॉक ना मिले और क्या पता फिर एक रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा हो, फिर आप बोलो सर एक रुपये के ऊपर आज ये ट्रेड कर रहा है। आप वीडियो तब बनाते हो जब रिटर्न आपकी तीन सौ परसेंट चार सौ परसेंट आ जाती है, आप ऐसा बोलते हो कॉमेंट करके। तो मैं बोल देना चाहता हूँ दो महीने पहले आपको अपडेट दिया था और इस बार भी आपको अपडेट दे रहा हूँ, तीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। बहुत सारे लोग बोलेंगे सर ये स्टॉक हमें मिल नहीं पाते हैं। देखो दोस्तों ये मैं आपको पता, आपको बोल देना चाहता हूँ, अगर आपको अच्छी रिटर्न चाहिए ना तो थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, थोड़ी मेहनत करो, ठीक है, डेफिनेटली आपको स्टॉक मिलेगा। ए एम ऑर्डर प्लेस करो, G T T order place करो, कुछ भी करो आपको मिल जाएगा। लेकिन हाँ, जीरोधा में करना, बाकी मुझे नहीं पता कि आपको एंजल वाले अलाउ करते नहीं करते, अपस्टॉक वाले अलाउ करते नहीं करते, ग्रो वाले आपको अलाउ करते नहीं करते। लेकिन हाँ, जीरोधा में ये स्टॉक बाय हो जाते हैं, राइट, आसानी से, तो आप उनको डेफिनेटली बाय करके चल सकते हो जीरोधा में। अगर मैं चार्ट बात चार्ट दिखाता हूँ आपको जीरोधा का चार्ट, और उसमें हमारे टारगेट क्या निकल के आते हैं, एक बार वो भी देख लो। तो दोस्तों rlfl share का मैंने चार्ट खोला हुआ है, राइट, तो आप देख सकते हो दोस्तों, ठीक है, ये मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, इन दोनों का आपस में मिलाया है, तो देख सकते हो दोस्तों ये एरिया इसका सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और इसने इसी एरिया के आसपास एक जंप किया है, जंप मतलब बाउंस किया है यहाँ से। तो इसी एरिया के आसपास मुझे लगता है ये दोबारा से स्टॉक ऊपर जा सकता है। तीस पैसे के आसपास के आसपास भी ट्रेड कर रहा है, आपको इकतीस बत्तीस पैसे कल मिलता है तो डेफिनेटली आप उसको फॉलो कर सकते हो, चेक कर सकते हो अगर आपको ये मिलता है, ठीक है। इकतीस पैसे के आसपास बिड डाल के आप छोड़ सकते हो, मुझे लगता है पर्सनली आपको मिल जाएगा, राइट। आप देखो स्टॉक को, मुझे लगता है डेफिनेटली मिल जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, मेरे हिसाब से स्टॉक काफ़ी अच्छा है, चार्ट के हिसाब से एक अच्छा खासा बाउंस आया है। और अगर आप नीचे वॉल्यूम देखते हो दोस्तों, वॉल्यूम लगातार बढ़ रहा है, राइट, वॉल्यूम लगातार इंक्रीज हो रहा है, तो डेफिनेटली हम इसको फॉलो कर सकते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, एक ये, ये लो का पैटर्न बना रहा है, मतलब हाइट हाइस का पैटर्न बना रहा है, तो डेफिनेटली ये ऐसे बाउंस करके ऊपर जा सकता है और ये जो हाई है पचास पैसे के आसपास टेस्ट कर सकता है दोबारा से। तो इस बार अगर ये पचास पैसे टेस्ट करता है तो मुझे लगता है इस बार तो ये नहीं तोड़ेगा, लेकिन हाँ अगली बार, अगली बार जब दोबारा से टेस्ट करेगा तो डेफिनेटली पचास पैसे ये तोड़ सकता है। और जैसे ये पचास पैसे तोड़ देगा ये स्टॉक डेफिनेटली आपको, डेफिनेटली आपको मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, ये आपको, ये आपको दो से तीन रुपये के टारगेट दिखा सकता है। क्योंकि दोस्तों इसका रीज़न क्या है, बात को समझिए, क्योंकि पचास पैसे ही इसका एक रेजिस्टेंस एरिया लास्ट चार सालों का, उसके ऊपर इसका कोई भी रेजिस्टेंस एरिया नहीं है, सिर्फ दो और तीन रुपये आता है, ठीक है। तो दो या तीन रुपये ही हमारा अगला टारगेट होगा जब स्टॉक पचास पैसे के ऊपर क्लोज कर देगा, ठीक है। तो अभी आप करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक Penny Stock को बाय करके चल सकते हो। तीस पैसे मिले, इकतीस पैसे मिले, आप बाय कर लेना। लेकिन हाँ, अगर आपको तीस पैसे पैंतीस पैसे के ऊपर मिले तो भाई आप अपना रिस्क ध्यान में रखते हुए बाय कर सकते हो। वैसे मैं सलाह नहीं दूंगा उसके ऊपर, ठीक है, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली आप rlfl share में पेट लगा सकते हो, ये आपको डेफिनेटली एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। कंपनी के बारे में थोड़ा बता देना चाहता हूँ, एक Debt Free कंपनी है, कंपनी प्रॉफिटेबल है और कंपनी की जो Promoter holding है थोड़ी सी लो है, ग्यारह परसेंट के आसपास मालिक है और एक रुपये का प्लेज नहीं है। चार्ट के अकॉर्डिंग ये penny stock below one rupee बहुत गजब लग रहा है मुझे। डेफिनेटली आपको स्टॉक को रडार में रखना चाहिए। कंपनी लगातार सपोर्ट ले रहा है उन्नीस पैसे के आसपास चार सालों से, और चार सालों से स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली स्टॉक का बाय करके चल सकती हो। और अगर स्टॉक ने पचास पैसे का हाई अपना टेस्ट कर दिया और ब्रेक कर दिया तो आपको आराम से rlfl share के आराम से दो से तीन रुपये के टारगेट अगले एक साल के अंदर और अगले एक महीने, एक महीना तो नहीं, अगले छः महीने के अंदर और आराम से देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं समाप्त करना चाहूँगा। कोई भी आपका कमेंट है, सुझाव है rlfl share के बारे में नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। वीडियो को शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम जहां आप कर सकते हो, क्योंकि आपके लिए इतने अच्छे वीडियोस बनाता हूं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का latest best penny stock below one rupees और जो डेट फ्री कंपनी है जो डेफिनेटली multibagger रिटर्न आपको देके जा सकता है। चलो बाय।